नमस्कार, एक बार फिर से मैं आप सभी के सामने उपस्थित हूँ बेहद महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। आज हम बात करने वाले हैं न्यूयॉर्क की, जहां पर आप सभी जानते हैं कि 22 सितंबर को पीएम मोदी वहां पर एक रैली को संबोधित करने वाले हैं, एक कॉन्सर्ट को संबोधित करने वाले हैं। बहुत ज्यादा मात्रा में वहां पर भारतीय इकट्ठा होंगे, लेकिन इसी बीच उनके जाने से पहले ही वहां पर प्रदर्शन शुरू हो गए हैं। हिंदू मंदिरों को तोड़ा जा रहा है, हिंदू के खिलाफ एंटी हिंदू जो नारे हैं वो लगाए जा रहे हैं, मोदी के खिलाफ नारे लगाए जा रहे हैं वहां पर, और साथ ही साथ जो खालिस्तानी संगठन है उन्होंने वहां पर बहुत सारी स्थितियां जो हैं वो विपरीत कर रखी हैं। इसी बीच आप देखिए कि ये पहली बार नहीं है कि किसी देश में हिंदू मंदिरों की इस तरीके से जो दुर्दशा है वो की जा रही है। हिंदुओं को वहां पर आप देखो कि सुरक्षा की आवश्यकता पड़ रही है। वहां पे जितने भी हिंदू संगठन हैं वो कह रहे हैं कि हमें सुरक्षा चाहिए क्योंकि यहाँ पर कभी भी कुछ भी हो सकता है। आगे बात कर लेते हैं कि ऐसा पहली बार है तो ऐसा पहली बार नहीं है। अमेरिका में इससे पहले भी बहुत बार हिंदू टेम्पल्स तोड़े गए हैं और विरोध प्रदर्शन किए गए हैं। इसी बीच यदि ऑल ओवर the world की बात की जाए इस टाइम हिंदुओं की कैसी स्थिति है, तो आप बांग्लादेश देख रहे हो, बांग्लादेश में क्या स्थिति आपको पता चल रही है। यूएन में यहाँ पर 1 से 5 जुलाई तक जो भी घटनाएं हुई हैं उसके लिए विवरण मांगा गया है। अब वहां पर वो लोग विवरण देंगे कि भाई हिंदुओं के खिलाफ ऐसे अत्याचार क्यों किए गए थे। ठीक है, एक तो ये रहा। दूसरा यदि बात की जाए कि कहाँ पर इस टाइम जो इंडियन पीपल हैं उनके साथ क्या चीज़ें चलती जा रही हैं, तो कनाडा की बात कर लेते हैं। कनाडा जहां पर खालिस्तानी संगठन बहुत ज़्यादा सक्रिय है, तो वहां पर अब जो भारतीय छात्र हैं उनके वीज़े में 50% तक कमी कर दी गई है, उनको कनाडा आने ही नहीं दिया जा रहा है। दूसरी बात कर लेते हैं और इंडियंस की स्थिति कहाँ पर खराब है, और हम यहाँ पर हिंदू नहीं सिर्फ इंडियंस की बात करेंगे तो अमेरिका एंड ऑस्ट्रेलिया ने भी अपनी एक पॉलिसी लॉन्च करी है स्टूडेंट्स को लेकर के, जहां पर इंडियन स्टूडेंट्स के लिए अब एक पर्टिकुलर की 10-20% इससे ज़्यादा नहीं आ सकते और ना ही उनको वहां पर काम दिया जाएगा। और अगेन एक और कंट्री की बात करते हैं हम, सऊदी अरेबिया, जहां पर इंडियन इंजीनियर्स पर बैन लगा दिया गया है। तो आप समझिए कि ऑल ओवर the world में स्थिति कैसी बनती जा रही है। अब हम यहाँ पर ये देखेंगे कि ये जो आंदोलन है ये क्यों किए जा रहे हैं, क्या रीजन है, कहाँ से शुरू हुए और क्या-क्या इसमें प्रॉब्लम्स है। मेरा नाम है प्राची मिश्रा और sanskriti ias के इस प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। चलिए अब देख लेते हैं टॉपिक क्या है और क्या न्यूज है। न्यूयॉर्क में swaminarayan मंदिर पर तोड़फोड़ की गई है, मोदी विरोधी यहाँ पर नारे लिखे गए हैं और भारतीय कॉन्सुलेट ने बोला कि हमें ये स्वीकार नहीं होगा। जब ये सारी स्थितियां हुई, मोदी के खिलाफ नारे लगाए गए, मंदिरों को तोड़ा गया, हिंदू के खिलाफ प्रदर्शन किए गए, तो भारतीय कॉन्सुलेट का एक बयान आता है और उन्होंने बोला है कि हम अमेरिका लॉ इन्फोर्समेंट के सामने ये मुद्दा उठाएंगे और जो भी आरोपी हैं उनके खिलाफ हम कड़ी से कड़ी कार्रवाई करेंगे।
इसी बीच है भारतीय वाणिज्यिक दूतावास जो है उसने यहाँ पर ट्वीट किया है। उसने ट्वीट करके लिखा है, न्यूयॉर्क के मेलविल में स्थित BAPS Swaminarayan मंदिर में हुई तोड़फोड़ की घटना को हम स्वीकार नहीं करेंगे, ठीक है, और इसके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई भारत करने वाला है। ये क्यों ऐसा हो रहा है, क्यों ये सारी चीजें करी जा रही हैं? कहीं ना कहीं इसमें आप देखो कनाडा, जहां पर जब खालिस्तानी निज्जर की हत्या हुई उसके बाद से ये चीजें शुरू हुई हैं। और ऐसा तो है नहीं कि सिख पर्सन सिर्फ आपके कनाडा में ही रहते हैं, हाँ छोटा मोटा इंडिया कह सकते हैं जो सिखों का वहां पर रहता है। तो इसको लेकर के अमेरिका न्यूयॉर्क पर भी इसका असर पड़ा है। साथ ही साथ आप देखिए जो मुस्लिम समुदाय है, जो भारत को हिंदू राष्ट्र बनाने की बात की जा रही है, बार बार पाकिस्तान तीन सौ सत्तर ये सारी चीजें आती हैं न्यूज में, हम देखते हैं पढ़ते हैं, तो ये सारी चीजें जो पॉलिटिकल पार्टीज के द्वारा बयान दिए जाते हैं वो भी कहीं ना कहीं इफेक्ट करती है। और ऐसा नहीं कि ये सब आपके इंडिया तक ये बातें रहती हैं, ये बातें all over the world spread होती है। तो वहाँ पे जो कम्युनिटी निवास कर रही है, वहाँ पे as a political leader Modi ji जा रहे हैं इंडिया से, तो यहाँ पर इंडिया को लेकर के अभी ईरान ने आपको पता हो कितनी बड़ी टिप्पणी करी, उसने बोला है कि मुस्लिमों की जो दशा है वो भारत में सबसे ज्यादा खराब है। इसको लेकर के भारत के जो विदेश मंत्री हैं उन्होंने प्रतिक्रिया दी है कि आप पहले अपने यहाँ पर झांक करके देखिए कि आपके यहाँ सिचुएशन क्या है, तब आप इंडिया की तरफ आइएगा। तो आप देखिए कि धीरे धीरे सिचुएशन हर जगह पर खराब होती हुई दिखाई दे रही है। इसके साथ ही आप देखिए ईरान ने अभी हाल ही में टिप्पणी करी है कि जो मुस्लिमों की स्थिति है वो भारत में अच्छी नहीं है। इसी बीच हमारे जो विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर प्रसाद, उन्होंने इसका रिप्लाई भी दिया है। तो आप समझिए कि जब ईरान जैसी कंट्री इंडिया पर मुस्लिमों की स्थिति के ऊपर टिप्पणी कर रही है, बता रही है, तो ये जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं इसके पीछे का कारण क्या हो सकता है? तो यही सारी स्थिति है जो बयानबाजी दी जा रही है, जो एक्शंस लिए जा रहे हैं, जो काम किए जा रहे हैं, जो भड़काऊ मुद्दे यहाँ पर उठाए जा रहे हैं। बांग्लादेश में आप देखिए हिंदुओं की स्थिति इस टाइम बहुत ज्यादा खराब थी। तो ये सारी वजह हैं जिनके पीछे ये प्रोटेस्ट चलाए जा रहे हैं आपके और प्रोटेस्ट हो रहे हैं। आगे देख लेते हैं, पीएम मोदी कम्युनिटी इवेंट को संबोधित करने वाले हैं यहाँ पर। जैसे मैंने बताया कि बाईस सितंबर को वो, वो वहां पर जाएंगे और Modi and USA progress together event को वो क्या करेंगे यहाँ पर संबोधित करेंगे। तो यहाँ पर वहां के जो लोकल समुदाय हैं उनको ये सारी चीजें पसंद नहीं आ रही है। मुस्लिम समुदाय वहां पर निवास करते हैं, अधिक मात्रा में निवास करते हैं, क्रिश्चियनिटी भी है आपकी, तो वो सारे ही लोग यहाँ पर इस तरीके की प्रतिक्रिया दे रहे हैं। उनकी ये जो अमेरिका की यात्रा है इसको लेकर के सभी भारतवंशी वहां पर प्रोत्साहित हैं बहुत ज्यादा। पीएम मोदी को सुनने के लिए अब तक चौबीस हजार भारतवंशी जो है वो रजिस्ट्रेशन करवा चुके हैं, जबकि स्टेडियम की क्षमता यहाँ पर पंद्रह हजार है। Indo American community of USA इस कार्यक्रम का आयोजन कर रहा है। तो कौन कर रहा है? Indo America community of USA. ये प्रोग्राम बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से और इंडिया अमेरिका जो रिलेशंस हैं उनके लिए भी। ठीक है, आगे आते हैं। आईएसीयू के मुताबिक रजिस्ट्रेशन कराने वाले भारतीयों की संख्या तीस हजार से भी पार हो सकती है। आईएसीयू ने कहा कि सबको स्टेडियम में बैठाया जाए, इसकी व्यवस्था हम कर रहे हैं। मोदी दो हज़ार चौदह में न्यूयॉर्क के मेडिसन स्क्वायर गार्डन में, दो हज़ार उन्नीस में ह्यूस्टन स्टेडियम में हाउडी मोदी और कम्युनिटी इवेंट को संबोधित कर चुके हैं। इन दोनों इवेंट में बड़ी संख्या में भारतीयों ने शिरकत करी थी और तब इस प्रकार की बहुत ज्यादा व्यवस्था नहीं दिखाई गई थी।
नहीं मतलब कि चीजें हुई थी। लेकिन अभी आप देखो, अभी दिक्कत यह है कि इतनी भारी मात्रा में एक स्टेडियम में इतने भारतीय बैठने वाले हैं, यदि कोई भी आतंकी संगठन इस तरीके का कार्रवाई कर सकता है, सुरक्षा में यदि चूक होती है तो आपको शायद बड़ी दुर्घटना भी देखने को मिल सकती है। आगे देखते हैं हिंदू अमेरिका फाउंडेशन की मांग। यहाँ पर है आपका हिंदू अमेरिका फाउंडेशन। जैसे ही ये घटना हुई उन्होंने बोला कि आप प्लीज यहाँ की जो सिक्योरिटी है उसको बहुत ही ज्यादा मजबूत करिए, सिक्योरिटी हैंडल को अच्छा करिए, क्योंकि यहाँ पर आप देखो कि जो भारतीय समुदाय है उस पर लगातार खतरा बना हुआ है। आगे देख लेते हैं, फाउंडेशन के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं सुहान शुक्ला। इन्होंने एक्स पर कहा कि ये समझना मुश्किल है कि कोई व्यक्ति इतना कायर कैसे हो सकता है कि एक चुने हुए नेता के खिलाफ नफरत जताने के लिए हिंदू मंदिरों पर हमला कर रहा है। रीजन ये हिंदू मंदिरों पर हमला करना, क्योंकि आप सभी को पता है कि पीएम मोदी जी थोड़ा सा हिंदुओं का समर्थन करते हैं, चाहे वो योगी जी हों, तो इस वजह से यहाँ पर उनके खिलाफ प्रोटेस्ट के लिए मंदिरों को टारगेट किया जा रहा है। हाल ही में हिंदू और भारतीय संस्थानों को मिली धमकियों के बाद इस हमले में उसी संदर्भ में देखा जाना चाहिए। पहले भी यहाँ पर बहुत सारे हमले हुए हैं। जनवरी में आप देखोगे कि कैलिफोर्निया के मंदिर पर हमला हुआ था। इस साल जनवरी में अमेरिका के कैलिफोर्निया के हिंदू मंदिर पर जैसे मैंने बताया कि हमला हुआ। कैलिफोर्निया के हेवर्ड में मौजूद विजय शेरावाली मंदिर में जो है वो खालिस्तानी समर्थकों ने भारत विरोधी बातें लिखी थी। खालिस्तानियों ने मंदिर की दीवार पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बारे में लिखा था। आपको एक तस्वीर दिखाते हैं जहां पर इस तरीके की चीजें की गई थी। देखिए ये मंदिर था और यहाँ पर ये बातें इस तरीके से लिखी गई थी खालिस्तानी विरोधी। swaminarayan मंदिर से जुड़ा हुआ था अटैक। नेवार्क में भी swaminarayan मंदिर में तोड़फोड़ की गई थी, तो हमेशा इसी मंदिर पर आप देखोगे कि अटैक किया जाता है। इसी लेकर के भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर प्रसाद ने पहले कहा था कि मैंने ये खबर देखी है और हम इसको लेकर के चिंतित है कि इस तरीके की स्थिति आपकी आउट ऑफ इंडिया हिंदुओं के खिलाफ देखने को मिल रही है। और इसी के बाद ये था आपका एस एम वी एस, जहां पर इन लोगों ने, खालिस्तानी समर्थकों ने कुछ कुछ बातें कही थी और लिखी थी। भारत के बाहर चरमपंथियों और अलगाववादी ताकतों की जगह नहीं मिलनी चाहिए। हमने अमेरिकी अधिकारियों के सामने शिकायत दर्ज करी है कि वो इंडिया में रह करके तो कुछ नहीं कर पा रहे, लेकिन इंडिया के बाहर वो एक बहुत बड़ी पावर अपनी आप की क्रिएट कर रहे हैं। हमें उम्मीद है कि मामले पर सही कार्रवाई की जाएगी। तस्वीर मैंने आपको दिखा दी जहां पर इस तरीके की चीजें की गई थी और नारे लिखे गए थे। तो आप ये देख करके चलिए कि लगातार कंटिन्यू कहीं ना कहीं प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। हिंदुओं की बात की जाए, मंदिरों को टैकल किया जाए, तो यहाँ पर हमें कुछ स्ट्रिक्ट एक्शन लेने की जरूरत है। मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। बाकी आपकी क्या राय है मुझे अवश्य बताइएगा। Thank you so much.